रसूई गैस को इस्तमाल करने वाले परिवारों के लिए एक एहम जानकारी सामने आई है एक नॉमबर यानि अगले महिने से फेल कंपनिया लपीजी सिलेंडर का नया डिलेवरी सिस्टम लागु करने वाली है अगर आपने इसका पाला नहीं किया तो आपको गैस सिलेंडर की डिलेवरी लेने में दिक्कत आ सकती है गलत जानकारी के कारण गैस सिलेंडर की डिलेवरी बंद हो सकती है सरकारी तेल कमपनियों ने गैस चोरी रोकने और सही ग्रहकों की पहचान के लिए नहीं वेवस्ता लागू करने का फैसला किया है इस प्रोसेस को Delivery Authentication Code कहा गया है सिलेंडर की होम डिलेवरी एक नॉमबर से OTP के जरीए होगी बिना OTP बताए डिलेवरी बॉय से सिलेंडर नहीं ले पाएंगे आप मिली जानकारी के मुताबिक रसोई गैस बुकिंग कराने भर से सिलेंडर की डिलेवरी नहीं होगी अब से गैस बुकिंग के बाद ग्रहकों के मोबाइल नंबर पर एक OTP भीजा जाएगा जब सिलेंडर डिलेवरी के लिए आएगा तब ये OTP आपको डिलेवरी बॉय के साथ शेर करना होगा एक बार इस कोट का सिस्टम से मिलान करने के बाद ही ग्रहक को सिलेंडर की डिलेवरी मिलेगी तेल कमपनिया डिलेवरी आथिन्टेकेशन कोड को सबसे पहले 100 स्मार्ट शेहरों में शुरू करेंगी इसके लिए 2 शेहरों में पाइलेट प्रोजेक्ट चल रहा है आपको बताते चलें कि अगर ग्रहकों का मोबाइल नंबर अपडेट नहीं है तो डिलेवरी पर्सन एक एप के जरिये इसे रियल टाइम अपडेट भी कर पाएगा और कोड जनरेट करेगा यानि डिलेवरी के वक्त आप उस एप की मदद से अपना मोबाइल नंबर डिलेवरी बॉय के जरिये ही अपडेट करा सकती है एप के जरीए रियल टाइम बेसिस पर मुबाइल नमबर अबडेट हो जाएगा इसके बाद उसी नमबर से कोड भी जनरेट करने की सुविदा होगी